जी आए नूँ प्यारे विद्यार्थियो टेंथ क्लास दी मैद दी बुगदा चेप्टर नंबर वन रियल नंबर्स एक्सरसाइज 1.1 ते इस एक्सरसाइज दी लास्ट त्री कोश्चन्स फिफ्थ सिख्थ और सेवन थासी सी वीडियो विच करांगे तुसी वीडियो नो ब तरहे विद्यार्थियो टोरी 10th क्लास ना जुडियां कुछ और प्लेइस वी यह यहने तुस्य उनों भी जूर देखो यह कैगी 10th Math Notes फिर यह कैगी 10th Science यह कैगी 10th English MCV यह कैगी 10th English Literature यह कैगी 10th English Grammar यह कैगी Math Concepts यह कैगी गनेदे सिधान्त ते यह कैगी Math Shortcuts and Tricks सो चैनल ते जाके प्लेइस्ट टैप करो ते एवली प्लेइस्ट नो भी एक्स्पोर करके जुरूर देखो और देखिए बच्चे उने एवले Questions Question 5 एक है चेक वैदर 6 raised to power n can end with the digit 0 for any natural number n बड़ा बढ़ी है बच्चे और रोचक स्वाल है गया है वह तो अनुष 6 जगा कोई होर नंबर भी दे सकते हैं और वो करन्द तरीका ही है जो तो अनुमे थले दस रहां सो तुसी इस दो लेना था सुवाल है मनल की दो पर explanation है कि फिर इस तरह एदा answer आजएगा दा सो इदा लिखने सिंस दी प्राइम फेक्टराइजेशन ओफ 10 इस टू इंटू फाइव चूंकि कहरें कि डिजिट जीरो ते एंड होएगा अगर बनाने एक जीरो भी अंदी है ते एदा मतलब जिदा मलो मैं कमा की 420 आगा है ते 420 नो में 42 इंटू 10 लिख सकता है अगर ए 2 & 5 अमंग दी प्राइम अमंग इट्स प्राइम फेक्टर्स इफ इस टू एंड विद डिजिट जीरो एदा मतला है अब बच्चेओ कि अगर कोई भी नंबर दे डिजिट जीरो ना एंड हों ली ए जरूरी है ए एसेंशेल है एकंपलसरी है कि जो दो दा प्राइम फेक्ट प्राइम फेक्टराइजेशन कीता जावे ते वह देविज टू एंड फाइफ दोनों जुरूर आने चाहिए देने अगर एक दो एक पांज आएगा ते दो पंजे दस ते फिर वह दा डिजिट लास्ट डिजिट जीरो बनेगा निदे नी बनेगा ठीके तो नाउ कंसीडर 6 raise to power n उन्हों एफ पुछरे ने 6 दे बारे पुछरे ने की 6 raise to power n एन दी पावर कोई भी natural number कर देता जावे ते कि वह 0 ते एंड होएगा So 6 raise to power n उसी लिख सावे दे 2 into 3 क्योंकि 6 दा प्राइम फेक्टोरिजेशन 2 into 3 एगा पुरे दी पावर raise to power n उन्होंसी ब्रेकेट खोल दांगे ते बनेगा 2 raise to power n ते 3 raise to power n एदा मतलब की होया बच्चेओ कि 6 दी पावर जिन्नी मर्जी लेलगो 3, 4, 5, 10, 100, 200, 300 n जिन्नी मर्जी पावर कर दो वह पावर जड़ी n दी इत्थे आएगी 6 दे वही 2 दोते आजएगी ते वही 3 दोते आजएगी जन्ना बड़ा मर्जी कर लो 2 दोते आएगा पर 5 नी आएगा सो 2 दी पावर बदे बदी जाएगी उन्नी ते 3 दी पावर बद जाएगी सो वी अबज़र्व देट दी प्राइम फेक्टरिजेशन अव 6 इन्क्लूद्स 2 दोते आगा यह बट नॉट 5 नी आगा यह दे विच देरफोर 6 raised to power n cannot end with the digit 0 for any natural number n सो बच्यों इस स्वाल नूँ ए अंसर नूँ दो तिन वार बार बार पड़ो मैं बोल के सुन जावी देता है नूँ तो अनू ते फिर जदो असी यह नूँ बिना देखे अपने आप ए जड़ी उपर ली दो स्टेट्मेंट ते बाद चो दो लैना वीच एक्सक्राइशन जड़ी यह वो तुसी लिखन दी यह दी प्रैक्टिस कर लो चन्दी तरह उन्हों छे दी जगा आठ भी दे सकते सेगे ति आठ दा बाजना सी 2 x 2 x 2 x 2 13 and 7 x 6 x 5 x 4 x 3 x 2 x 2 x 1 plus 5 are composite numbers ठीक है बच्चो तो को है तो उन्हों पता है कि मैं एक एड़ा वीडियो बनाया है बच्चो मैं एक प्लेलिस्ट है गी है आड़े प्रैक्ड नम्बर संस्काति है लुद hut GE बसुक्त कुम्हर नमबर फ्रदू ऋपर प्रड़ा उन्देन काल पालीक्टिंट नक पनले ऐन्यों में इखो ठांच रुछ मिय और प्रड़ाउस्ञ आज हैं of arithmetic any composite number can be expressed as a product of prime factors any composite number can be expressed as a product of prime factors and this prime factorization is unique so now number 7 x 11 x 13 plus 13 count here plus 13 is 13 two terms hiya so 13 common has 13 common gather so 13 common so 37 plus one sevigrown78 human seven twenty seven percent the same Saturday tjct 277 2 x 3 x 13, 2 x 3 x 6, 6 x 13 is 78, ठीक है यह उन्द को सारे प्राम फेक्टर होगे, 13 v2, 3, 13 है, प्राम नम्बर होगे, स्वेह यहनु सिंपलिफाई कर लिया एदा, असंदिंग अचलिए 2 x 3 x 13 raised to power 2, एक 13 एवड़ा, एक 13 एवड़ा, एक 13 एवड़ा, जो एक नम्बर सेड़ा, प्राम फेक्टर रिजिएशन विच आगया, सिंस दी नम्बर 7 x 11 x 13 plus 13, can be expressed as a product of prime factors, इत इस आ, प्राम फेक्टर, अवन दूसरा नम्बर देखिए, एक 13, and number 7 x 6 x 5 x 4 x 3 x 2 x 1 plus 5 is equal to, इते 5 है देखो common, इते 5 common है, इते second term विच 5 फिर common है, so 5 ले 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 बाहर, so 7 x 6 x 5 दी जगा बन आ गया, into 4 x 3 x 2 x 1, इते 5 दी जगा बन आ गया, उन 7, 6, that 42, 42 x 1 is 42, 42 ले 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 ले, 4 x 3 12, 12 x 3, 12 x 2, 24, 24 x 1, 24, so 24 plus 1, so 42 x 24 किन आ गया, 1008 plus 1, so आप बन गया, 5 x 1008 plus 1 किन आ गया, 1009, अन बंच्यों, 5 is a prime number, 1009 is also a prime number, So, since the number 7 into 5, 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 2 into 1 plus 5 can be expressed as a product of prime factors, it is a composite number. So, as well, fundamental theorem of arithmetic which states that any composite number can be expressed as a product of prime factors, prime numbers and this factorization is unique to that number. Question number 7, there is a circular path around a sports field, there is a circular path around a sports field, Sonia takes 18 minutes to drive one round of the field, it takes 18 minutes. While Ravi takes 12 minutes for the same, suppose they both start at the same point and at the same time and go in the same direction, after how many minutes will they meet again at the starting point? कि किन्नी देर बाद मुणके हो उसी थाहते जित्तों शुरूँ ऐसी उत्ते मिलनगे? क्योंकि एक दी स्पीड तेज है वो अगे निकल जाएगा, Ravi अगे निकल जाएगा, पर अगे अगे जाके जाके फिर उखी होएगा दुबारा किन्नी देर बाद हो मिलनगे? So, time taken by Sonia to drive 1 round 18 minutes, time taken by Ravi to drive 1 round 12 minutes. उने दी एक्स्वानेशन दा लिखनी है, Since Sonia and Ravi both start at the same point and at the same time and travel in the same direction, the time interval after which they will meet again at the starting point will be the LCM. Least common multiple of their respective times to complete one lap, lap नू round भी गया दन्या, मैं ताहां जानके शबद वरते है, ताकि तो आद येंग रेजी भी इंप्रूव होजा है, So, round the lap मैंने गेडा of the field, ठीक है जी? अब देखियों, So, doing prime factorization of 18 and 12 we get, 18 in the prime factorization कीता थे अवने 2 into 3 into 3, 2 ती है 6, 6 ती 8, is equal to 2 raise to power 1 into 3 raise to power 2, फिर 12 वा गया 2 into 2 into 3, 2, 2, 4, 4 ती भारा, उन्होंगे 2 raise to power 2 into 3 raise to power 1, ते बच्यों, असी जानते हैं, LCM की होंदा है, product of the greatest powers of each prime factor, So, इथे greatest power 2 थी कडिये गिये, 2 raise to power 2, ते 3 थी greatest power कडिये, 3 raise to power 2, इथे 1 गिये, 2 थी थे 1 गिये, 2 थी थे 1 गिये, So, 2 raise to power 2 and 3 raise to power 2 are the greatest powers of all the factors in the two numbers, Therefore, LCM 1812 थे 2 raise to power 2 into 3 raise to power 2, इस गोड़े 2 थे 4 थी थे 9, इस गोड़े 36, Thus, Sonia and Ravi will meet again at the starting point after 36 minutes. So, आवले स्वाल बच्चों, इस तंग दे रान कीते जानेने, So, इस वीडियो था थी exercise 1.1 इथी समापतन दिये, अगले वीडियो वेच असी exercise 1.2 शुरू करांगे, So, तुसे इसी तरह नेव नाल, उत्षाद नाल, अनुशासनाल अपनी पड़ाई करी चलो, ते अगले वीडियो तक लिए रब रखा, तुड़ा सारे अंदा बहुत बहुत तन्वाद कर दो हो अगले करे हो टार।